चील और कोब्रा दोनों ही खतरनाक सिकारी जीव है पर क्या हो अगर इन दोनों में लड़ाई हो जाए तो दरसल चील एक खास रणनेनिती अपना कर सापों का सिकार करती है चील कभी भी जमीन पर साप से नहीं लड़ती वो साप को एक जपटे के साथ आसमान में उड़ा ले जाती है क्योंकि जमीन पर चील साप से हार सकती है इस तरह चील यूद का इलाका ही बदल देती है जहां साप कमजोर और असुरचित हो जाता है जिसके बाद चील साप को आसमान से जमीन पर पटक देती है जिससे साप का क चील उसे खाने लग जाती है लेकिन जब चील साप को लेकर उड़ नहीं पाती है तो साप उस पर भारी पड़ जाता है और साप उसे लपेट कर उस पर जहर छोड़ देता है जिससे चील मारा जाता है